Hello everyone, good morning to all of you. Welcome to current affairs logics. Friends, आज संडे है और आज हम कवर करेंगे इस वीडियो में Weekly Current Affairs. तो संडे को हमेशा फ्रेंड्स Weekly Current Affairs की क्लास आती है जिसमें हम पूरे वीक के Current Affairs को रिवाइज़ करते हैं। तो यहाँ पर भी हम पूरे वीक यानी 1 से 6 जुलाई के जो भी हमने Current Affairs कवर करी हैं उन सभी क्वेश्चंस को यहाँ पे हम दोबारा से पढ़ने वाले हैं। तो रिवीजन आपका काफ़ी अच्छे से हो जाएगा इस वीडियो में। शुरू से अंत तक वीडियो को कंप्लीट देखिएगा। पीडीएफ आप लोगों को मिल जाएगा हमारे टेलीग्राम चैनल से जिसका नाम है current affairs logics. Link description box में प्रोवाइड किया गया है। तो आइए फ्रेंड्स, आज के इस इंपॉर्टेंट सेशन को शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि जितना भी फ्रेंड्स हम यहाँ पे जितने भी क्वेश्चंस कवर करेंगे आप लोग लास्ट में मुझे अपना स्कोर ज़रूर बताइएगा। अराउंड 60 प्लस क्वेश्चंस आपको इस वीडियो में देखने को मिलेंगे, तो आप बताइएगा कि कितने क्वेश्चंस जो हैं वो आज आपके सही रहे। पहला क्वेश्चन देखिए, किस स्टेट गवर्नमेंट ने अभी रिसेंटली लॉन्च की है मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन स्कीम? तो मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना को शुरू किया है फ्रेंड्स महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने। महाराष्ट्र के जो डेप्यूटी सीएम और फाइनेंस मिनिस्टर हैं अजीत पवार, उन्होंने इस स्कीम की अनाउंसमेंट करी थी। इस स्कीम के तहत जो भी वुमेन 21 से लेकर 60 साल की उम्र की हैं उन सभी महिलाओं को हर एक महीने 1500 रुपीज़ की फाइनेंशियल मदद मिलेगी, वित्तीय सहायता मिलेगी। तो महाराष्ट्र सरकार ने जो है इस स्कीम को शुरू किया है। फ्रेंड्स, थोड़ा सा स्पीड में चलेंगे क्योंकि रिविज-, रिवीजन कर रही हैं। ज़्यादा डीपली अगर आपको कोई भी न्यूज़ देखनी है तो आप डेली Current Affairs हमारा फॉलो करें, जिसमें आपको मैं आपको अच्छे से सारी चीज़ें एक्सप्लेन करती हूँ। आज हम रिवीजन कर रहे हैं इसलिए मेरी स्पीड थोड़ी सी तेज़ रहेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इंडिया ने कौन सी रैंक सिक्योर करी है IMF artificial intelligence preparedness index 2024? तो इंडिया को जो है इसमें रैंक कौन सी मिली है? राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी 72। भारत इसमें 72 प्लेस पे है और नंबर 1 पे ध्यान रखेंगे कौन सी कंट्री है, सिंगापुर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Dick Schoof elected as a new prime minister of which country? तो डिक स्कूफ किस देश के नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं? ये अपॉइंट हुए हैं नीदरलैंड के न्यू प्राइम मिनिस्टर। नीदरलैंड जो है फ्रेंड्स यहाँ के कैपिटल है एम्स्टर्डम, करेंसी है यहाँ पे यूरो। अगला क्वेश्चन है, India will host which edition of the UNESCO world heritage committee session? Bharat जो है यूनेस्को विश्व धरोहर समिति सत्र के कौन से संस्करण की मेजबानी करेगा? तो इंडिया जो है इसके फोर्टी सिक्स्थ सेशन को होस्ट करने वाला है। ये सेशन जो है वो 21 से 31 जुलाई तक रहेगा और कहाँ पर होगा इंडिया में? भारत मंडपम न्यू दिल्ली में।
इस सेशन को ऑर्गेनाइज किया जाएगा आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के द्वारा और इसे इनॉग्रेट करेंगे प्राइम मिनिस्टर मोदी जी। इससे पहले देखिए फोर्टी फिफ्थ सेशन जो था फ्रेंड्स ये कहाँ हुआ था? तो फोर्टी फिफ्थ पैंतालीसवां जो सत्र है ये हुआ था सऊदी अरेबिया के रियाद में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Indian air force and the Egyptian air force conducted which edition of exercise HOPEX. तो अगर बात करें एक्सरसाइज होपेक्स देखिए कौन-कौन सी कंट्रीज़ के बीच में हुई है, तो ये एक्सरसाइज जो है फ्रेंड्स ये हुई है इंडिया और इजिप्ट देश के बीच। इस बार इसका कौन सा एडिशन हुआ है? सही आंसर है ऑप्शन सी, इस बार हुआ है इसका फोर्थ एडिशन। और इस, इस एडिशन में इंडिया का देखिए जो राफेल फाइटर जेट से उसने पार्टिसिपेट किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेशनल डॉक्टर्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है? राष्ट्रीय चिकित्सक दिवस मनाया जाता है कब? एक जुलाई को। इस दिन देखिए फ्रेंड्स बात करते हैं इंडिया के most famous physician doctor Bidhan Chandra Roy ji की जो है बर्थ एनिवर्सरी होती है। पहली बार डॉक्टर्स डे सेलिब्रेट किया गया था इंडिया में 1991 में और इसकी थीम है हीलिंग हैंड्स केयरिंग हार्ट्स। अगला क्वेश्चन है, where did exercise nomadic elephant start? तो एक्सरसाइज जो है वो नोमैडिक एलिफेंट कहाँ पर शुरू हुई? तो फ्रेंड्स ये एक्सरसाइज जो है ये शुरू हुई है मेघालय State में। इस बार इसका कौन सा एडिशन हो रहा है? सिक्सटीन्थ। और ये एक्सरसाइज कब तक चलेगी? सिक्सटीन जुलाई। तो टू वीक की जो है ये एक्सरसाइज है जो कि एंड होगी सिक्सटीन जुलाई को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Bornean elephants have become endangered due to human activities, these are found in which country? Bornean हाथी मानवीय गतिविधियों के कारण लुप्त प्राय हो गए हैं, ये कौन से देश में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं इंडोनेशिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, Hemant Soren was sworn in as a Jharkhand chief minister for the third term. So अभी झारखंड के फ्रेंड्स तीसरी बार मुख्यमंत्री के पद की शपथ ली है हेमंत सोरेन ने। इनकी पॉलिटिकल पार्टी का नाम क्या है? झारखंड मुक्ति मोर्चा। इससे पहले फ्रेंड्स यहाँ के जो चीफ मिनिस्टर रहे हैं चंपई सोरेन, इन्होंने जो है फ्रेंड्स इस्तीफा दे दिया था अपने पद से, तो उसी के बाद हेमंत सोरेन बन गए हैं यहाँ के चीफ मिनिस्टर। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। अगला क्वेश्चन है, अभी रिसेंटली देखिए जून में एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से कौन सी कंट्री को हटा दिया गया है? तो एफ ए टी एफ की ग्रे लिस्ट से अब हट गई है कौन सी कंट्री? तुर्की। एफ ए टी एफ का पूरा नाम है फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स। इसकी स्थापना हुई थी 1989 में, हेडक्वार्टर है पेरिस में, मेंबर्स हैं 39 और प्रेसिडेंट हैं टी राजा कुमार।
Next question friends, Sujata Saunik जो है किस State की पहली वुमेन चीफ सेक्रेटरी नियुक्त हुई हैं? सो फ्रेंड्स, सुजाता सोनिक की बात करती हैं, ये महाराष्ट्र राज्य की बनी है पहली महिला मुख्य सचिव। ओवरऑल अगर हम बात करते हैं तो ये महाराष्ट्र की फोर्टी फिफ्थ नंबर की चीफ सेक्रेटरी बनी है, लेकिन महिलाओं में पहली है, इसलिए इंपॉर्टेंट होगा। सुजाता सोनिक जो है 1987 बैच की आईएएस ऑफिसर हैं महाराष्ट्र काडर से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स, एससीओ समिट में जो कि अस्ताना में हुआ, इस समिट में इंडिया को रिप्रेजेंट किसने किया है? तो शंघाई सहयोग संगठन के वार्षिक शिखर सम्मेलन में भारत का प्रतिनिधित्व किया है फॉरेन मिनिस्टर एस जयशंकर ने। एससीओ का पूरा नाम है शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन। एससीओ की स्थापना हुई थी 15 जून 2001 में, हेडक्वार्टर है इसका बीजिंग में और सेक्रेटरी जनरल है झांग मिंग। अगला क्वेश्चन है फ्रेंड्स, Railway प्रोटेक्शन फोर्स के जो डायरेक्टर जनरल है मनोज यादव। सो मनोज यादव ने एक मोबाइल एप्लीकेशन लॉन्च की जिसका नाम है संज्ञान एप्लीकेशन। संज्ञान एप्लीकेशन का उद्देश्य क्या है? इस एप्लीकेशन का पर्पस है आरपीएफ पर्सनल को एजुकेट और उन्हें एम्पावर करना। इसको डेवलप और इसको डिज़ाइन किया है आरपीएफ की जो टेक टीम है उन्होंने इसे डेवलप किया है। आरपीएफ यानी Railway प्रोटेक्शन फोर्स, जिसकी फॉर्मेशन हुई थी सेकेंड जुलाई 1872 को, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है friends, which of the following company जो कि इंडिया की सबसे मोस्ट वैल्यूएबल ब्रांड बन के उभरी है, भारत के सबसे मूल्यवान ब्रांड के रूप में अपना स्थान बरकरार रखा है किसने? टाटा समूह ने। टाटा समूह के बाद दूसरे प्लेस पे है इन्फोसिस कंपनी और थर्ड प्लेस पे है H D F C group. Next question है, which of the following tiger reserve जिसने लॉन्च किया है एक advanced AI system for the early detection of forest fire. जंगल की आग का शीघ्र पता लगाने के लिए एक एआई जो प्रणाली है इसे किसने शुरू किया है? तो इस सिस्टम को शुरू किया है पेंच टाइगर रिजर्व ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which district of Uttar Pradesh first bioplastic park will be set up. Uttar Pradesh का पहला बायोप्लास्टिक पार्क ये स्थापित किया जाएगा लखीमपुर खीरी डिस्ट्रिक्ट में। Next question, who has been appointed as a new managing director and CEO of SBI General Insurance Company Limited? SBI General Insurance Company Limited के एमडी सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? नवीन चंद्र झा।
अगला क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने इंट्रोड्यूस किया है first witness protection scheme for justice delivery? न्याय प्रदान करने के लिए पहली गवाह संरक्षण योजना को शुरू किसने किया है? तो ये शुरू किया है असम गवर्नमेंट ने। इसके बाद अगला question, deputy national security adviser Vikram Misri. Vikram Misri जो है पंद्रह जुलाई से कौन सा कार्यभार संभालेंगे? तो पंद्रह जुलाई से ये फ्रेंड्स फॉरेन सेक्रेटरी का पद संभालेंगे। तो याद रखेंगे फॉरेन सेक्रेटरी कौन बने हैं? विक्रम मिस्री। इसके बाद है फ्रेंड्स यूरोपियन काउंसिल के जो है प्रेसिडेंट कौन अपॉइंट हुए हैं? तो हाल ही में यूरोपीय परिषद के अध्यक्ष के पद पर अपॉइंट किया गया है एंटोनियो कोस्टा को। Next question, who has been awarded twelfth Vishwa Hindi Samman? तो फ्रेंड्स इंडिया की एम्बेसी ने नेपाल में जो हिंदी संवाद कार्यक्रम आयोजित किया उसमें बारहवें विश्व हिंदी सम्मान से किसे सम्मानित किया गया है? तो ये ऑनर दिया गया है उषा ठाकुर को। अगला question, ICC men's T twenty world cup 2024 का फाइनल मैच कहाँ पे खेला गया था? फाइनल मैच जो है फ्रेंड्स खेला गया था बारबाडोस के केंसिंगटन ओवल स्टेडियम में। फाइनल मैच हुआ था साउथ अफ्रीका और इंडिया के बीच में, जिसमें विनर रही है इंडिया। इंडिया ने इस बार देखिए ICC T twenty world cup का दूसरा टाइटल जीता है। इस बार इसका नाइन्थ एडिशन हुआ, जिसमें नंबर ऑफ़ टीम्स कितनी थी? ट्वेंटी। मैचेस हुए थे फिफ्टी फाइव और इस बार के वर्ल्ड कप को होस्ट किया वेस्ट इंडीज़ और यूएसए ने। अगला क्वेश्चन है, जीएसटी डे फ्रेंड्स कब सेलिब्रेट किया जाता है? जीएसटी दिवस जो है ये मनाया जाता है फर्स्ट ऑफ जुलाई को। जीएसटी मतलब मीन्स होता है गुड्स एंड सर्विस टैक्स, वस्तु एवं सेवा कर। जीएसटी जो है फ्रेंड्स ये इंप्लीमेंट हुआ था और इसके लिए जो अमेंडमेंट हुआ था, यानी संशोधन हुआ था, वो कौन सा था? 101। फर्स्ट जुलाई 2017 को जीएसटी पूरे इंडिया में एप्लीकेबल हो गया था। पहली बार जीएसटी डे मनाया गया था फर्स्ट ऑफ जुलाई 2018 को। दुनिया में पहली कौन कंट्री कौन सी है जिसने सबसे पहले जीएसटी इम्प्लीमेंट किया? तो वो है फ्रांस। फ्रांस ने इम्प्लीमेंट किया था इसे 1954 में। अगला क्वेश्चन है, किस कंपनी को चूज़ किया है नासा ने to dismantle the international space station? NASA ने अंतरिक्ष अंतर्राष्ट्रीय अंतरिक्ष स्टेशन को ध्वस्त करने के लिए किस कंपनी को चुना है? स्पेसएक्स को। Next question, which city topped E I U's 2024 global liveability index 2024? तो इस इंडेक्स में देखिए नंबर वन पे जो शहर है वो कौन सा है? वियना शहर जो है फ्रेंड्स नंबर वन पे है। सबसे लास्ट पोजीशन पे है सीरिया का दमास्कस शहर और इसे रिलीज़ किया है इकोनॉमिस्ट इंटेलिजेंस यूनिट ने।
अगला क्वेश्चन है, which Indian navy ship has recently reached Pearl Harbor in Hawaii to take part in the twenty ninth edition of the RIMPAC exercise? भारतीय नौसेना का कौन सा जहाज हाल ही में रिम्पेक अभ्यास के उनतीसवें संस्करण में भाग लेने के लिए हवाई के पर्ल हार्बर पहुंचा है? तो किस इंडियन नेवल शिप ने पार्टिसिपेट किया है इसमें? I N S Shivalik ने। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, अभी रिसेंटली कौन सी वुमेन पुलिस स्टेशन को आईएसओ सर्टिफिकेट मिला है? Answer is Itanagar women police station. Next question, which bank sign MOU with Indian army for salary accounts? वेतन खातों के लिए किस बैंक ने भारतीय सेना के साथ में समझौता किया है? Answer is Punjab and Sind bank. Punjab और सिंध बैंक की स्थापना हुई थी 1908 में, हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। एम डी सी ओ हैं स्वरूप कुमार साहा और टैगलाइन है इसकी where service is a way of life. Next question देखिए, who released three books on the life and journey of former vice president of India M Venkaiah Naidu? M Venkaiah Naidu ji के जीवन और यात्रा पर तीन पुस्तकों का वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से किसने विमोचन किया? प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। अभी तीन कौन-कौन सी बुक्स हैं, एक बार इन बुक्स को देख लीजिए फ्रेंड्स। सो पहली है इनकी बायोग्राफी है Venkaiah Naidu life in service. इस बुक को लिखा है श्री एस नागेश कुमार ने। सेकेंड बुक है celebrating Bharat the mission and message of Shri M Venkaiah Naidu as thirteen vice president of India. इसकी ऑथर हैं डॉक्टर आई वी सुब्बा राव। तीसरी बुक है महेन, Mahaneta life and journey of Shri M Venkaiah Naidu और ये बुक लिखी है श्री संजय किशोर। तो तीनों बुक और उनके ऑथर्स भी याद रखना और इस बुक, तीनों बुक्स को, जो है फ्रेंड्स इनको रिलीज़ किया है प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने। अगला क्वेश्चन है किस कंट्री ने जो है कौन सी कंट्री पहली कंट्री बनी है जिसने लाइव स्टॉक फार्मर्स यानी पशुपालक जो फार्मर्स हैं उन पर कर लगाया है? राइट आंसर है यहाँ पे डेनमार्क। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, Sierra announced which country as a partner country for its human space flight programme? Sierra ने अपने मानव अंतरिक्ष उड़ान कार्यक्रम के लिए किस देश को साझेदार देश घोषित किया है? आंसर है यहाँ पे इंडिया। सो इस ह्यूमन स्पेस फ्लाइट प्रोग्राम के तहत छः सिटीजन्स हैं जो कि फ्रेंड्स कहाँ पे जाएंगे? स्पेस में जाएंगे और इसी प्रोग्राम के लिए सेरा ने इंडिया को जो है अपना पार्टनर कंट्री के रूप में चुना है। अगला क्वेश्चन देखिए, ग्लोबल इंडिया एआई समिट जो है ये तीन से चार जुलाई के बीच कहाँ पे हुआ? तो इस बार जो है ये समिट फ्रेंड्स कहाँ पे हुआ था? आंसर है न्यू दिल्ली में।
Next question, who has officially launched e Sankhyiki portal recently? हाल ही में फ्रेंड्स ई सांख्यिकी पोर्टल जो है ये किसने लॉन्च किया है? तो इस पोर्टल को लॉन्च किया है अरविंद पनगड़िया ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया है मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि स्कीम? मुख्यमंत्री किसान सम्मान निधि योजना को शुरू किया है किसने? राजस्थान गवर्नमेंट ने। ये जो स्कीम है देखिए फार्मर्स की आय को बूस्ट करने के लिए, फार्मर्स की जो इनकम है उसे बढ़ाने के लिए इस योजना को शुरू किया गया है। इस योजना के तहत फार्मर्स को टू थाउजेंड रुपीज़ एक साल में रिसीव होंगे और ये जो दो हज़ार रुपये उन्हें मिलेंगे ये तीन इंस्टॉलमेंट में मिलेंगे। सबसे पहली इंस्टॉलमेंट होगी हज़ार रुपये की, फिर सेकंड होगी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की और थर्ड भी होगी फाइव हंड्रेड रुपीज़ की। नेक्स्ट क्वेश्चन है फ्रेंड्स, सीबीडीटी यानी central board of direct taxes के नए चेयरमैन कौन अपॉइंट हुए हैं? Answer is Ravi Agarwal. Next question देखिए फ्रेंड्स, चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी ये जो है फ्रेंड्स एसबीआई के अगले चेयरमैन होंगे और ये एसबीआई के कौन से नंबर के चेयरमैन होंगे? तो चल्ला श्रीनिवासुलू शेट्टी जो है एसबीआई के ट्वेंटी सेवेंथ नंबर के चेयरमैन बनेंगे। एसबीआई जो है इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट जुलाई 1955 को, हेडक्वार्टर मुंबई में है और चेयरमैन है इसकी दिनेश कुमार खारा। अगला क्वेश्चन देखिए, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, World Sports Journalist Day was celebrated on which day? तो यहाँ बात करते हैं विश्व खेल पत्रकार दिवस की। तो ये मनाया जाता है कब? हर साल सेकेंड ऑफ जुलाई को जो है ये दिन मनाया जाता है। इस दिन की शुरुआत कब से हुई थी? तो 1994 में पहली बार इसे सेलिब्रेट किया था। इस दिन की स्थापना करी थी इंटरनेशनल स्पोर्ट्स प्रेस एसोसिएशन ने। इसके बाद है next question, India First Life Insurance के एमडी सीईओ कौन अपॉइंट हुए हैं? इंडिया फर्स्ट लाइफ इंश्योरेंस के प्रबंध निदेशक अपॉइंट हुए हैं ऋषभ गांधी। नेक्स्ट क्वेश्चन है देखिए, who has won the 2024 Lyon Master chess tournament? 2024 में जो लियोन मास्टर शतरंज टूर्नामेंट हुआ किसने जीता है? तो ये टूर्नामेंट जीता है विश्वनाथन आनंद ने। इसके बाद है next question, World Badminton Day was celebrated on which day? विश्व बैडमिंटन दिवस किस दिन मनाया गया है? फिफ्थ ऑफ जुलाई को मनाया गया है World Badminton Day. Fifth of July का दिन इसलिए चुना है क्योंकि इस दिन इंटरनेशनल बैडमिंटन फेडरेशन की स्थापना हुई थी फिफ्थ ऑफ जुलाई 1934 में।
Next question, Russia has approved the schedule for the creation of a Russian orbital station by which year? रूस ने किस वर्ष तक रूसी ऑर्बिटल स्टेशन के निर्माण के लिए कार्यक्रम को मंजूरी दी है? तो 2033 तक रूस ने अप्रूवल किया है कि रूस जो है वो रशियन ऑर्बिटल स्टेशन को पूरा सेटअप कर लेगा। रशिया की स्पेस एजेंसी कौन सी है देखिए, तो रॉसकॉस्मॉस जो है रशिया की स्पेस एजेंसी है जिसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ बयानवे में। रशिया की कैपिटल मॉस्को है, करेंसी रूबल, प्रेसिडेंट है व्लादिमीर पुतिन, प्राइम मिनिस्टर है यहाँ के मिखाइल मिशुस्तिन। अगला क्वेश्चन है who has launched a portal जिसका नाम है निर्माण पोर्टल। इस पोर्टल को न्यू दिल्ली में लॉन्च किया है और इसे लॉन्च किया है जी किशन रेड्डी ने। निर्माण पोर्टल का देखिए पूरा नाम है noble initiative for rewarding mains aspirant of national civil services examination. Next है रिसेंटली किस स्टेट गवर्नमेंट ने डिसाइड किया है to plant palm trees to reduce death from lightning strike. किस राज्य सरकार ने बिजली गिरने से होने वाली मौतों को कम करने के लिए ताड़ के पेड़ जो है इन्हें लगाने का फैसला किया है? तो ये डिसीज़न लिया है उड़ीसा गवर्नमेंट ने। तो उड़ीसा जो है प्लांट करेगी 1.9 मिलियन पाम ट्रीज़ को। पाम ट्रीज़ जो हैं ये बिलोंग करते हैं ट्रॉपिकल फॉरेस्ट इकोसिस्टम से। इनमें कौन-कौन सी वैरायटीज़ हैं देखिए, जैसे कोकोनट ऑयल पाम एक्सेट्रा, तो इस तरह की वैरायटीज़ इसमें होती हैं। नेक्स्ट है कि इस बैंक ने देखिए लॉन्च किया है स्टूडेंट सफीरो फॉरेक्स कार्ड। इस कार्ड को किसने लॉन्च किया है? आईसीआईसीआई बैंक ने। आईसीआईसीआई बैंक का पूरा नाम है industrial credit and investment corporation of India bank. इसकी स्थापना 1994 में हुई थी, हेडक्वार्टर मुंबई में है। एमडी सीईओ हैं संदीप बख्शी और टैगलाइन है हम है ना ख्याल आपका। अगला क्वेश्चन है एडिशनल नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र कौन अपॉइंट हुए हैं? तो अतिरिक्त राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है राजेंद्र खन्ना को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, who has been appointed as a chairperson of the national medical commission. तो जो राष्ट्रीय चिकित्सा आयोग है, इस आयोग के अध्यक्ष कौन अपॉइंट हुए हैं? B N Gangadhar. Next question देखिए, किस which country has been admitted as a tenth full member of the SCO. किस देश को अभी शंघाई सहयोग संगठन के दसवें पूर्ण सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? Answer is Belarus. SCO जो कि फ्रेंड्स, एससीओ में टोटल जो है अब कितने मेंबर्स हो गए हैं? दस। ये दस मेंबर्स हैं Iran, China, India, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Pakistan, Russia, Tajikistan, Uzbekistan और बेलारूस। एससीओ की स्थापना हुई थी 15 जून 2001 में, हेडक्वार्टर है इसका बीजिंग चाइना में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, Araku coffee is known for its rich flavour and aroma, is grown in which region? तो अराकू कॉफ़ी किस क्षेत्र में उगाई जाती है? तो ये उगाई जाती है फ्रेंड्स आंध्र प्रदेश में। रिसेंटली इस कॉफ़ी के बारे में ये न्यूज़ इसलिए रही थी कि प्रधानमंत्री की जो मन की बात होती है उसमें इन्होंने इस कॉफ़ी के बारे में इंट्रोड्यूस किया था, यानी इसके बारे में बात करी थी। अराकू कॉफ़ी को जीआई टैग कब मिला था? 2019 में। अगला क्वेश्चन है, संपूर्णता अभियान जो है ये किसने शुरू किया है? संपूर्णता अभियान का फोकस किस पे है? Health, nutrition, agriculture, social development और एजुकेशन पे, और इस अभियान को नीति आयोग ने शुरू किया है। नीति आयोग का पूरा नाम है national institution for transforming India. Formation हुई थी फर्स्ट जुलाई, फर्स्ट जनवरी 2015 को। हेडक्वार्टर न्यू दिल्ली में है और चेयरपर्सन है नरेंद्र मोदी जी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, recently national commission for protection of child rights इन्होंने एक पोर्टल लॉन्च किया for drugs and substances abuse in school, और इस पोर्टल को इन्होंने नाम क्या दिया है? तो इस पोर्टल का नाम है प्रहरी पोर्टल। नेक्स्ट देखिए, दो स्टेटमेंट है यहाँ पे जो कि दोनों स्टेटमेंट है रुद्रम फर्स्ट मिसाइल के बारे में। पहला स्टेटमेंट देखिए कि ये इंडिया की पहली indigenous surface to air missile है, यानी सतह से हवा में मार करने वाली मिसाइल है। सेकंड है कि रुद्रम फर्स्ट को डेवलप किया है डीआरडीओ ने। क्वेश्चन में पूछा है कि इनमें से कौन से स्टेटमेंट जो है वो इनकरेक्ट है, यानी इसमें हमसे पूछा है गलत स्टेटमेंट कौन सी है। फर्स्ट वाली स्टेटमेंट गलत है, इसलिए ऑप्शन ए यहाँ पे राइट आंसर है। रुद्रम फर्स्ट जो है ना ये एयर टू सरफेस मिसाइल है, सतह से हवा पे मार करने वाली मिसाइल है और इसे डीआरडीओ ने डेवलप किया है। नेक्स्ट देखिए, प्रोजेक्ट का नाम है पचथुरुथु प्रोजेक्ट, जिसका उद्देश्य है नेट कार्बन ज़ीरो टारगेट को अचीव करना। ये कौन से स्टेट गवर्नमेंट ने लॉन्च किया? तो पचथुरुथु परियोजना को लॉन्च किया है किसने? आंसर इज केरल गवर्नमेंट ने। तो अब देखिए नेट ज़ीरो कार्बन अमी जो टारगेट है वो कैसे अचीव होगा? जब ज़्यादा से ज़्यादा पेड़ लगाए जाएंगे। तो केरल गवर्नमेंट का भी ये जो है एक उन्होंने उद्देश्य रखा है कि जो जितनी भी बंजर भूमि है उस भूमि को हरा भरा किया जाएगा, वहाँ पे प्लांटिंग की जाएगी। केरल की फॉर्मेशन हुई फर्स्ट नवंबर 1956 को। कैपिटल तिरुवनंतपुरम है। सीएम है पिनरई विजयन और गवर्नर है यहाँ पे आरिफ मोहम्मद खान। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किसने जो है अभी हेल्थ साथी प्लान को शुरू किया है? हेल्थ साथी जो प्लान है इसे शुरू किया है पेटीएम ने।
Next question, recently Arnab Kumar Chaudhary and Charulata S Kar ये किस ऑर्गेनाइजेशन के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर्स अपॉइंट हुए हैं? सो ये अभी हाल ही में आरबीआई के कार्यकारी निदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं अर्नब कुमार चौधरी और चारुलता एस कर। आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, इसकी स्थापना हुई थी फर्स्ट अप्रैल 1935 को। हेडक्वार्टर है मुंबई में और आरबीआई के गवर्नर हैं Shaktikanta Das. Next question, who has been appointed as the director general of press information bureau? तो प्रेस सूचना ब्यूरो के महानिदेशक कौन अपॉइंट हुए हैं? धीरेन्द्र ओझा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पहला के सरस्वती अम्मा अवार्ड किसे मिला है? तो पहला के सरस्वती अम्मा पुरस्कार जो है इसे सम्मानित किया गया है किसे? पी गीता। पी गीता को ये अवार्ड मिला है उनके वर्क आन थचकुल के लिए, ठीक है। तो उनके वर्क का नाम भी, उनका जो काम रहा है उसका नाम है आन थचुकुल। नेक्स्ट है कि what is the name of the exercise जो कि शुरू हुई इंडिया की आर्मी और थाईलैंड की आर्मी के बीच। ये एक्सरसाइज कहाँ पे शुरू हुई है? थाईलैंड में। तो एक्सरसाइज का नाम है मैत्री। तो याद रखेंगे मैत्री एक्सरसाइज जो है ये शुरू हुई है किस किस के बीच में? इंडिया और थाईलैंड के बीच में एक्सरसाइज हुई है और इस बार हुआ है इसका thirteenth edition. Next, India participated in the third UN led conference on Afghanistan in which city? Bharat ने किस शहर में अफगानिस्तान पर संयुक्त राष्ट्र के नेतृत्व वाले तीसरे सम्मेलन में भाग लिया? तो ये जो कॉन्फ्रेंस थी कहाँ पे हुई थी? दोहा में। India's first solar mission the Aditya L one spacecraft completed its first halo orbit journey in how many days? तो आदित्य एल वन जो है ये भारत का पहला सोलर मिशन है जिसने अपनी पहली हेलो यात्रा कितने दिनों में पूरी की? 178 डेज में। इसरो ने इस मिशन को लॉन्च किया था और इस मिशन को P S L V C fifty seven से लॉन्च किया था श्री हरिकोटा स्पेस सेंटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which state government has launched N T R Bharosa pension scheme? तो किस राज्य सरकार ने शुरू की है एन टी आर भरोसा पेंशन योजना? फ्रेंड्स ये योजना जो है शुरू की है आंध्र प्रदेश सरकार ने। इसके तहत देखिए आंध्र प्रदेश के जो फ्रेंड्स सीएम है एन चंद्रबाबू नायडू, इन्होंने क्या अनाउंसमेंट करी कि जो पेंशन है उसको बढ़ाया गया है। जैसे फॉर एग्जांपल जो ओल्ड पीपल्स हैं, विडोज़ हो गई, फिशरमैन हो गए, single women, traditional cobbler, transgender और आर्टिस्ट, इन सभी के पेंशन्स को थ्री थाउजेंड से बढ़ाकर किया है फोर थाउजेंड पर मंथ। जो भी ऐसे लोग हैं जो लेप्रोसी पेशेंट्स हैं उनकी पेंशन्स को थ्री थाउजेंड से बढ़ाकर किया है सिक्स थाउजेंड पर मंथ।
नेक्स्ट, किस बैंक को अभी रिसीव हुआ है Atal pension Yojana annual award? Atal pension Yojana वार्षिक पुरस्कार ये मिला है किस बैंक को? बैंक ऑफ इंडिया को। बैंक ऑफ इंडिया की स्थापना हुई सेवन सितंबर 1906 को, हेडक्वार्टर मुंबई में है। एमडी है इसके रजनीश कर्नाटक और इसकी टैगलाइन है relationship beyond banking. Next question देखिए, who has been appointed deputy national security adviser? उपराष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? तो टी वी रविचंद्रन और पवन कपूर ये अपॉइंट हुए हैं डेप्यूटी नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र। इसके बाद है बुक है friends Manoj Bajpayee the definitive biography, और ये बुक किसके द्वारा लिखी गई है? तो इस बुक के ऑथर कौन है? Piyush Pandey. Next question, who is the first Indian personality to be honoured with the Pardo ella Carriere Ascono Locarno tourism? तो इस अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले इंडियन पर्सनालिटी कौन है? शाहरुख खान। शाहरुख खान को देखिए पद्मश्री अवार्ड भी मिला है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से, कौन से ईयर में? 2005 में। इसके बाद है under 23 Asian wrestling championship जो कि अम्मान जॉर्डन में हुई। इस चैम्पियनशिप में भारत ने कितने गोल्ड मेडल्स जीते हैं? तो इंडिया ने जो है इसमें टोटल जीते हैं चार गोल्ड मेडल। अगर बात करें टोटल मेडल्स की तो भारत ने जो है इसमें एट मेडल्स जीते हैं टोटल, जिसमें चार जीते हैं गोल्ड, दो मेडल्स जीते हैं सिल्वर और दो ही मेडल्स जीते हैं ब्रॉन्ज मेडल। तो इस तरह से भारत ने जो है इस कंपटीशन में टोटल आठ मेडल्स जीते। चार गोल्ड मेडल किस किसने जीते? अभिमन्यु, जयंती कुमार, साहिल जगलन और अनिरुद्ध कुमार ने। तो ये चार जो हैं इसमें गोल्ड मेडलिस्ट रहे। सो यहाँ पे हमने देखिए Weekly Current Affairs के सभी most important questions cover up कर लिए हैं। सो अब आप मुझे जो है अपना स्कोर बताइएगा कि हमने यहाँ पे कवर करे हैं टोटल 65 क्वेश्चंस। तो 65 क्वेश्चंस में से आपने कितने क्वेश्चंस जो हैं वो बिल्कुल करेक्ट किए। और मैं आशा करती हूँ कि आज का रिवीजन आपका बहुत अच्छा रहा होगा। इसी तरह डेली Current Affairs जब आप फॉलो कर रही हैं तो उसको वीकली भी आप लोग रिवाइज़ करते चलें। Thank you so much for watching this video.